तो hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? सो फ्रेंड, अगर आपको भी कुछ इस तरह से मैसेज रिसीव हुआ है Vaahan के तरफ से, यानी आपके आरटीओ के तरफ से, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो फ्रेंड, आज के वीडियो में मैं आपको इस मैसेज से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, क्योंकि इस तरह के मैसेज आरटीओ की तरफ से बहुत से लोगों को रिसीव हुए हैं। लाइक मेरी भी पीयूसी एक्सपायर हो रही थी तो मुझे भी रिसीव हुआ है। और इस मैसेज के अंदर एक हाईलाइटेड पॉइंट ये लिखा गया है कि न्यू रूल के हिसाब से अगर आप अपना पीयूसी जो है उसे अगर आप रिन्यूअल कराने में ज़्यादा डिले करते हो तो अब से आपको पेनल्टी या फिर डिले फाइन भी लगने वाला है। तो आज के वीडियो में मैं प्रॉपर आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ और इस वीडियो के अंदर हम सारा Fact Check करने वाले हैं। तो ये जो मैसेज के अंदर लिखा गया है कि डिले फाइन, तो क्या एग्जैक्टली आपको डिले फाइन लगने वाला है, क्या आपके ऊपर पेनल्टी लगने वाली है अगर आप ज़्यादा डिले करते हो या नहीं, इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मिलने वाली है। सो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको भी इस तरह का एसएमएस रिसीव हुआ है आरटीओ की तरफ से, यानी Vaahan की तरफ से, और इसमें जो बात लिखी गई है कि डिले फाइन आपको लग सकता है अगर आप पीयूसी रिन्यूअल कराने में डिले करते हो, तो क्या ये सही है या नहीं? तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं ये हंड्रेड परसेंट सही है। सो फ्रेंड, अभी प्रेजेंट रूल के हिसाब से अगर आप आपकी पीयूसी जो है उससे रिन्यूअल कराने में, फॉर एग्जांपल आज आपकी पीयूसी एक्सपायर हुई है और आप काफ़ी डिले कर रहे हो, एक एक दो दो महीने तक आप अपनी पीयूसी करवा रहे ही नहीं हो, उसके बाद आप डिले करके अपनी पीयूसी करवा रहे हो, तो आपके ऊपर पेनल्टी लग सकती है और आपको डिले फाइन भी लग सकता है। अब लग सकता है क्यों, इसके बारे में आपको सारा मैं प्रूफ भी बताने वाला हूँ। अब ये वीडियो अपलोड होने के बाद बहुत से लोगों के कमेंट भी आने वाले हैं, भाई मैंने तो साल भर तक पीयूसी नहीं कराया, छः महीने तक नहीं कराया, चार महीने पाँच महीने तक नहीं कराया, हमें तो कोई फ़ाइन नहीं लगा, कोई डिले फाइन नहीं लगा। तो हो सकता है आप कोई लकी पर्सन हो इसलिए आपको नहीं लगा है, क्योंकि फ्रेंड मैंने बहुत से लोगों से बात किया हूँ और बहुत से लोगों के कमेंट भी मुझे रिसीव हुए कि भाई जो पीयूसी है मैंने ज़्यादा डिले किया तो मुझे एक्सेट्रा इतना इतना फ़ाइन पाँच सौ छः सौ रुपये भी फ़ाइन ऊपर पे करना पड़ा। वो प्रूफ आपके स्क्रीन पर है, आप देख सकते हो। ये कमेंट्स कुछ मैं आपके सामने शो कर रहा हूँ कुछ पर्सन्स के, वो आप देख सकते हो उनके कमेंट्स क्या है। इससे ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर हो रही है कि फ़ाइन जो है वो लगना शुरू हो गए हैं। अब अगर आप पीयूसी कराने में डिले करते हो तो आपको भी पेनल्टी लग सकती है, वो चाहे चार सौ, पाँच सौ, छः सौ रुपये भी हो सकते हैं। पीयूसी सिर्फ आपकी सौ डेढ़ सौ रुपये की होती है मैक्सिमम, अगर बात करें सौ रुपये की होती है, लेकिन अब अगर आप डिले करते हो तो उसी सौ रुपये की पीयूसी के लिए आपको पाँच सौ रुपये पे करना पड़ेगा। तो इससे तो एक रियलिटी चेक हो गया है कि डेफिनेटली पेनल्टी लगना शुरू हो गई है। तो अगर आपको ये मैसेज रिसीव हुआ है, आज रिसीव हुआ है, दो दिन हो रहे हैं, तीन दिन हो रहे हैं या एक वीक हो रहा है, आपने पीयूसी रिन्यू नहीं कराया हो, तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा जल्द से जल्द पीयूसी सेंटर आप विजिट करो और पीयूसी को रिन्यूअल कराओ।
अदरवाइज डिले करते हो तो आपको पेनल्टी भरना पड़ेगा, जो कि लोगों को पेनल्टी लग भी रही है। तो फ्रेंड मेन मोटिव इस वीडियो को बनाने का यही था कि आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना इस मैसेज से और इस एसएमएस से रिलेटेड। ये भी कमेंट करके ज़रूर बताना कि किस किस को ये मैसेज रिसीव हुआ है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये उन्हीं पर्सन्स को मैसेज आया है जिनकी पीयूसी एक्सपायर होने वाली है, एक दो दिन बचे हैं या फिर एक्सपायर हो चुकी है, उन सभी को ये मैसेज रिसीव हुआ होगा। अगर आपकी पीयूसी एक्सपायर नहीं हुई है, एक महीना डेढ़ महीना बचा हुआ है, तो आपको ये एसएमएस रिसीव नहीं होगा। लेकिन जिसकी पीयूसी एक्सपायर होने वाली है या हो चुकी है उन्हें ये मैसेज रिसीव हुआ है। तो फ्रेंड अगर आपके कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या कोई अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।